Hi my beauties, welcome back to my YouTube channel. आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ कि Pregnancy और Breastfeeding के दौरान आपको कौन से स्किन केयर प्रोडक्ट यूज़ करने चाहिए, आपके स्किन केयर प्रोडक्ट में कौन से इंग्रेडिएंट नहीं होने चाहिए, ये सारी डिटेल मैं आपको बताने वाली हूँ। आई होप कि वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल हो। सबसे पहले बात करते हैं कि Pregnancy के दौरान और Breastfeeding के दौरान आपको कौन से प्रोडक्ट या फिर कौन से इंग्रेडिएंट आपको नहीं यूज़ करने हैं, जो कि यूज़ करने से आपको और आपके होने वाले बेबी को हार्म पहुंचा सकता है। सबसे पहला प्रोडक्ट आता है सैलिसिलिक एसिड से रिलेटेड कोई भी स्किन केयर प्रोडक्ट हो, चाहे वो आपका सैलिसिलिक एसिड का क्लिनजर हो, फेस वॉश हो, या फिर आपका मॉइस्चराइजर हो, या फिर आपका सीरम ले लो, क्योंकि सैलिसिलिक एसिड ना बहुत ही हार्ड केमिकल होता है। जैसे ही आप उसे अप्लाई करते हो ना, वो आपको बॉडी में जाके ना आपको स्किन में एक गर्मी पैदा करता है, जो कि आपके बेबी के लिए हार्मफुल हो सकता है। सैलिसिलिक एसिड के बाद रेटिनॉल आता है। रेटिनॉल भी बहुत ही हार्ड केमिकल माना जाता है, ये एंटी एजिंग के लिए बहुत ही बेस्ट इंग्रेडिएंट माना जाता है, लेकिन इसे हम Pregnancy के दौरान और साथ में Breastfeeding के दौरान यूज़ बिल्कुल भी नहीं कर सकते। इन दोनों के अलावा और कुछ इंग्रेडिएंट है जिसका आपको ध्यान रखना है कि Pregnancy और Breastfeeding के दौरान नहीं यूज़ करना है। उसकी जो मैंने पिक है और साथ में मेंशन कर दिया है साइड में, आप हमेशा ध्यान रखना इस चीज़ का कि ये सारे इंग्रेडिएंट आपके स्किन केयर प्रोडक्ट में नहीं होने चाहिए। एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा, मुझे पता है आप सभी बहुत समझदार हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, चाहे आप स्किन केयर प्रोडक्ट कोई भी यूज़ करें, स्किन केयर हो, हेयर केयर हो या फिर बॉडी केयर प्रोडक्ट आप यूज़ करो, यूज़ करने से पहले एक बार आप अपने गायनो से ज़रूर चेक करवा लें कि आप अपने रूटीन में ये सारे प्रोडक्ट यूज़ करो, क्योंकि आपके गायनो को पता होगा कि आपकी Pregnancy की जर्नी कैसी है, आपको हेल्थ से कौन कौन से इशू है क्या नहीं है, उनको परफेक्ट पता होगा आपके बॉडी के बारे में। तो प्लीज़ कोई भी स्किन केयर प्रोडक्ट यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर से सजेशन ज़रूर ले ले, क्योंकि चाहे वो स्किन केयर हो, बॉडी केयर हो, हेयर केयर हो, इन सबसे कहीं गुना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके बेबी का हेल्थ। बात करते हैं अब स्किन टाइप की कि कौन से स्किन टाइप के लिए कौन से प्रोडक्ट यूज़ करने चाहिए। Pregnancy और Breastfeeding के दौरान जो सबसे हेल्दी स्किन माना जाता है, जो कि नॉर्मल डेज में बहुत ही टिपिकल होता है वो स्किन, वो है आपका सेंसिटिव स्किन। जितने भी रिसर्च किए गए हैं ना, उन सारी लेडीज़ जिनके स्किन सेंसिटिव रहे हो उनको Pregnancy के दौरान कोई भी इशू नहीं होता है। तो सबसे हेल्दी स्किन जो होती है Pregnancy के दौरान वो सेंसिटिव स्किन है। Pregnancy और Breastfeeding में जो सबसे मुश्किल स्किन होती है ना, वो होता है आपका ऑयली स्किन और ऑयली एक्ने प्रोन स्किन, क्योंकि आप इस दौरान सैलिसिलिक एसिड से रिलेटेड कोई भी प्रोडक्ट यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि जब भी आप सैलिसिलिक एसिड यूज़ करते हो ना तो वो ऑयल को कंट्रोल करता है और आपको एक्ने आने से रोकता है, और आप ये यूज़ नहीं करते हो तो क्या होता है ना, ऑयल आपके चेहरे पे कंटिन्यू बढ़ता ही रहता है, तो जिससे ना उन सब की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो पिंपल भी कभी-कभी बहुत ज़्यादा आ जाते हैं। तो इस बात को लेकर ना आपको पैनिक होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Pregnancy के दौरान आपको ज़रा भी स्ट्रेस नहीं लेना है। ऐसे मैं आपको प्रोडक्ट सजेस्ट करूँगी कि अगर आपकी स्किन ऑयली या ऑयली एक्ने प्रोन स्किन है, वो प्रोडक्ट यूज़ करने के बाद आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी, हमेशा के लिए ख़त्म नहीं होगी, लेकिन उस दौरान आपको थोड़ी सी राहत मिलेगी। तो सबसे पहले बात करते हैं स्किन केयर रूटीन में, वो है आपका फेस वॉश। सबसे पहला जो फेस वॉश मैं आपको सजेस्ट करूंगी वो है आपका एपीसोप ब्रांड का ये क्लींजिंग लोशन। ये स्पेशली सेंसिटिव स्किन के लिए है, ये नॉर्मल स्किन वाले भी यूज़ कर सकते हैं, कॉम्बिनेशन स्किन वाले भी यूज़ कर सकते हैं, सिवाय जिनके ऑयली और ऑयली एक्ने प्रोन है वो यूज़ मत करें, बाकी ये आप यूज़ करके देख सकते हो।
बेस्ट बात यह है कि एस एल एस फ्री है, पैराबेन फ्री है, फ्रेगनेंस फ्री है, साथ में आपका सोप फ्री भी है, तो आपको कोई भी इचीनेस और रेडनेस बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। तो इसे आप ट्राई करके देख सकते हो Pregnancy और Breastfeeding के दौरान। इसके बाद बात करूँगी जो कि Pregnancy के दौरान किसी काम की वजह से मेकअप वगैरह करते हैं बहुत ही, या फिर बाहर जाते तो डर्ट वर्ट बैठ जाता है ना आपकी स्किन में, उसके लिए वो है आपका फॉक्सटेल का ये डेली डुएट हाइड्रेटिंग क्लींजर। ये मेकअप रिमूव बहुत अच्छे तरीके से करता है, साथ में डस्ट को भी अच्छे से निकाल के आपके फेस को बहुत ही हाइड्रेट रखता है, क्योंकि इसमें हाइलुरोनिक एसिड है जो कि हाइड्रेशन प्रोवाइड देता है आपके स्किन को। इसके बाद दो और फेस वॉश है जो कि बहुत ही बेस्ट है, वो मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन उसके रिव्यूज़, उसके रिसर्च के दौरान ना वो बहुत ही बेस्ट माना गया है, तो इसलिए मैं उसे सजेस्ट करना चाहूँगी आपको। सबसे पहला है द ऑर्डिनरी का स्क्वेलिंग क्लींजर। ये ऑल स्किन टाइप पे जाता है, चाहे आपकी स्किन नॉर्मल हो, कॉम्बिनेशन हो, ऑयली हो, ऑयली एक्ने प्रोन हो या फिर सेंसिटिव स्किन हो, आप इस फेस वॉश को यूज़ करके देख सकते हो। ये भी आपका एस एल एस फ्री है, पैराबेन फ्री है, आपका सोप फ्री है, तो आपको इससे भी कोई भी इन्फेक्शन नहीं होने वाला है। फेस वॉश के बाद बात करते हैं फेस टोनर की। फेस टोनर के लिए मैं सजेस्ट करूँगी कि आपके पास अगर जो भी प्योर रोज़ वाटर हो ना, जिसमें कोई भी केमिकल मिक्स ना हो या कोई अदर्स इंग्रेडिएंट ना हो, आप उसे यूज़ करना। अगर आपको मार्केट में नहीं मिलता है उतना प्योर रोज़ वाटर, तो आप चाहे तो घर पे क्या करना, जो देसी गुलाब होते हैं ना, उनके पंखुड़ियों को उबाल के वो पानी छान के ठंडा करके उसे भी आप यूज़ कर सकते हो। वैसे मार्केट में प्योर रोज़ वाटर है कामा आयुर्वेदा का, फॉरेस्ट एसेंशियल का, लेकिन ना मुझे वो बेस्ट नहीं लगता कि आप उसे Pregnancy के दौरान यूज़ करो, इसलिए मैं आपको सजेस्ट नहीं कर रही हूँ। वरना अगर आप कोई और फेस टोनर यूज़ करना चाहते हो जो कि Pregnancy के दौरान सेफ है, वो है आपका कॉसरेक्स का ये स्नेल म्यूसिन। ये ना आपको हाइड्रेशन प्रोवाइड करता है, आपको कोई भी अगर स्किन फ्लेकी सा है तो उसे भी वो स्मूथ करता है, ऑल स्किन टाइप पे जाता है। साथ में अगर आपकी स्किन ऑयली है तो भी ये बहुत क्विक एब्जॉर्ब कर जाता है, आपको ऑयली सा चिपचिपा सा भी नहीं लगेगा। और Pregnancy के दौरान, Breastfeeding के दौरान ये बहुत ही सेफ है और आपकी स्किन को ना अंदर तक बहुत अच्छी तरीके से रिपेयर करेगा, साथ में एंटी एजिंग की भी प्रॉब्लम नहीं होने देगा। तो ये अगर आपके बजट में फिट बैठता है तो आप इसे यूज़ करके देख सकते हो, वरना तो मैंने आपको एक अफोर्डेबल बताया ही कि कैसे आपको फेस टोनर घर में ही बना के यूज़ करना है। अब बात करते हैं फेस सीरम की। तो अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप फेस सीरम स्किप कर सकते हो, आपको उसकी ज़रूरत नहीं होगी Pregnancy और Breastfeeding के दौरान। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप ऑर्डिनरी का हाइलुरोनिक एसिड सीरम यूज़ कर सकते हो, क्योंकि वो आपके चेहरे को ना बहुत हाइड्रेशन प्रोवाइड देता है, सॉफ्ट, सफल एंड स्मूथ रखेगा। आप चाहे तो कॉसरेक्स का वो स्नेल म्यूसिन भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि वो टोनर के साथ साथ फेस सीरम का भी बहुत अच्छे से काम करता है। जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि ऑयली और ऑयली एक्ने प्रोन स्किन के लिए थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है इस टाइम में, क्योंकि वो सैलिसिलिक एसिड सीरम यूज़ नहीं कर सकते, जिसकी वजह से उनका ऑयल कंट्रोल नहीं होता है। लेकिन उसके लिए एक और सीरम है, अगर आप वो यूज़ करोगे तो आपके लिए थोड़ा सा आसान हो जाता है, ऑयल भी थोड़ा सा कंट्रोल हो जाता है, साथ में जो भी आपके एक्ने मार्क्स हो उसे वो रिड्यूस करता है, हाइड्रेशन भी प्रोवाइड करता है। तो वो जो सीरम मैं आपको सजेस्ट करूँगी, सबसे पहला है डॉक्टर शेठ का सेंटेला एंड नाइसिनामाइड सीरम। इसमें टेन परसेंट नाइसिनामाइड है, वन परसेंट जिंक पीसीए है, साथ में आपका सोयाबीन एक्सट्रैक्ट है और सेंटेला एसियाटिका एक्सट्रैक्ट है, जो कि आपके स्किन के लिए बहुत ही बेस्ट काम करेगा। आपके चाहे वो ऑयल कंट्रोल करना हो, हाइड्रेशन प्रोवाइड करना हो, या फिर आपके एक्ने मार्क्स या फिर हाइपर पिगमेंटेशन वाले स्किन को उसके जो भी मार्क्स है उसको रिड्यूस करना हो, तो आप इसे यूज़ करके देख सकते हो। अगर आपने उससे पहले कभी भी कोई फेस सीरम यूज़ नहीं किया है तो आप इसे स्किप करना, क्योंकि कोई भी नया स्किन केयर प्रोडक्ट Pregnancy के दौरान यूज़ करना शुरू मत करना अगर आपने उसे पहले से ट्राई नहीं किया है। इसके बाद जो मैं आपको एक और नाइसिनामाइड सजेस्ट करूँगी वो है आपका द डर्मा को का टेन परसेंट नाइसिनामाइड सीरम। ये भी आप यूज़ करके देख सकते हो, ये भी टोटली सेफ है Pregnancy के दौरान। और इसके साथ आप बी बॉडी वाइज का भी एक नाइसिनामाइड सीरम आता है, वो भी आप यूज़ करके देख सकते हो। फेस सीरम के बाद बात करते हैं फेस मॉइस्चराइजर की, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है इस टाइम में, क्योंकि ज़्यादातर आप घर में ही रहते हो तो इसलिए आपके स्किन को मॉइस्चराइजेशन मिलनी चाहिए। तो सबसे पहला जो मॉइस्चराइजर मैं आपको सजेस्ट करूंगी ड्राई स्किन वालों के लिए, वो है आपका अफोर्डेबल रेंज में द डर्मा को का ceramide plus H A hyaluronic acid वाला जो ये आपका मॉइस्चराइजर है, ये बहुत ही बेस्ट काम करता है। इसके बाद एक और मॉइस्चराइजर है जो कि ड्राई स्किन पे बहुत बेस्ट काम करता है, साथ में आजकल बहुत ट्रेंड में है, बेस्ट सेलर है, वो है आपका द डॉट एंड की का ceramide and hyaluronic skin barrier repair face cream. ये स्पेशली उन ड्राई स्किन के लिए है ना जिसके यहाँ पे बहुत ही फ्लेकी से हो जाते हैं, एकदम you know चमड़े चमड़े से निकल जाते हैं ना, उसके लिए बहुत अच्छा काम करता है। तो अगर आपकी स्किन ड्राई हो, फ्लेकी हो या फिर डिहाइड्रेट से आपका स्किन होना, तो इसे आप यूज़ करना। इसके अलावा ड्राई स्किन के लिए एक लग्जरी ब्रांड का मॉइस्चराइजर है, उसे भी अगर आपका बजट हो तो आप यूज़ करके देख सकते हो। वो है आपका कॉसरेक्स ब्रांड का ये advance snail 92 all in one moisturiser. ये ऑल स्किन टाइप के लिए है, आपके स्किन टाइप कोई भी हो आप इसे यूज़ करके देख सकते हो। इवन ऑयली स्किन वाले भी यूज़ करके देख सकते हो। इसका टेक्सचर ना बहुत ही लाइट वेट है, तो ये बहुत अच्छा काम करता है सारे स्किन टाइप के लिए। तो अगर आपके बजट में फिट बैठे तो इसे यूज़ करके आप देख सकते हो। अगर आपके चेहरे में हमेशा ऑयल सा रहता है, साथ में बहुत सारे पिंपल हो रखे हैं, ओपन पोर्स है, तो उसके लिए ये फेस मॉइस्चराइजर इस टाइम में आपके लिए मैजिकल सा काम करेगा। वो है आपका एक्ने ओसी का ये मॉइस्चराइजर। ये आपके सीबम को भी रिड्यूस करता है, साथ में आपके ऑयल को भी कंट्रोल करेगा, आपके जो भी ओपन पोर्स है उसे भी मिनिमाइज करेगा। बहुत ही लाइट वेट है, क्विक एब्जॉर्ब कर जाता है आपके स्किन में, आपको लगेगा ही नहीं कि आपने कोई मॉइस्चराइजर यूज़ किया है, तो इसे आप ट्राई करके देख सकते हो। लास्ट मॉइस्चराइजर है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट स्किन के लिए है। कुछ ऐसे सेंसिटिव स्किन होते हैं जो कि Pregnancy के दौरान हेल्दी होता है, लेकिन जो हाइपर सेंसिटिव होते हैं ना, वो कुछ भी अप्लाई करते हैं ना, उनमें रेडनेस आना, खुजली होना, साथ में हमेशा उनको ना वो जलन सी महसूस होती है। उसके लिए जो मैं मॉइस्चराइजर सजेस्ट करूंगी आपको वो है आपका ओराइजा ब्रांड का ये skin repair restore moisturising lotion, fragrance free है, साथ में आपके स्किन को ना बहुत अच्छी तरीके से रिपेयर करता है और आपको ज़रा भी कोई जलन नहीं होगा, इचीनेस सा नहीं होगा और कभी भी आपके चेहरे में कोई रेडनेस नहीं होगा। तो इसे आप यूज़ करके देख सकते हो अपने Pregnancy के दौरान। Pregnancy Skincare में जो सबसे लास्ट प्रोडक्ट आता है वो है आपका सनस्क्रीन। आप इस बात का हमेशा ध्यान रखिए कि इस दौरान आपको कोई भी केमिकल सनस्क्रीन यूज़ नहीं करना है। मार्केट में ऐसे बहुत ही बेस्ट सेलर सनस्क्रीन है, जैसे जो मेरी भी फेवरेट है द डर्मा को है, एक्वालॉजी का है, ये सारे प्रोडक्ट इस दौरान नहीं काम करते। इस दौरान जो सबसे बेस्ट सनस्क्रीन काम करते हैं वो है आपका न्यूट्रोजीना का ये जिंक सनस्क्रीन, जो कि एस पी एफ फिफ्टी है और आपको ना जिंक वाली ही सनस्क्रीन इस टाइम में यूज़ करनी होती है। इसके बाद जो मैं आपको सनस्क्रीन सजेस्ट करूंगी वो मिनिमलिस्ट ब्रांड का है। एक बात का ध्यान रखिएगा कि मिनिमलिस्ट में बहुत सारे सनस्क्रीन है, लेकिन जो सनस्क्रीन आपको यूज़ करना है वो है आपको मिनिमलिस्ट का ये एस पी एफ सिक्सटी सनस्क्रीन, यही आपको यूज़ करना है।
मिनिमलिस्ट में एस पी एफ फिफ्टी भी सनस्क्रीन आता है, एस पी एफ थर्टी भी आता है, वो दोनों केमिकल सनस्क्रीन है, वो यूज़ नहीं करना है। सिर्फ एस पी एफ सिक्सटी वाली जो है, इसके मैं लिंक वैसे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप एक बार चेक कर लेना, आप इसे यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा द डर्माको का जिंक सनस्क्रीन आता है, जिसके साइड में मैंने पिक लगा दी है, वो यूज़ करके देख सकते हो। उसके बाद आपका ला शील्ड का भी एक सनस्क्रीन आता है, वो भी ट्राई करके देख सकते हो। सनकूप का एक नया ब्रांड है जिसके प्रोडक्ट मैंने कभी यूज़ नहीं किया है, लेकिन उसके रिव्यूज़ भी बहुत अच्छे हैं, स्पेशली Pregnancy के दौरान उसके सनस्क्रीन बहुत अच्छा काम करता है। सिर्फ कुछ लोगों ने ऐसा कहा था, सनकूप का जो ये आपका सनस्क्रीन है ना, उसमें थोड़ा सा स्मेल जो है बहुत ही अजीब सा आता है, जिसके वजह से Pregnancy के दौरान थोड़ा सा उनको उल्टी उल्टी सी आती है। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा उल्टी के लक्षण हैं इस दौरान तो आप उसे चाहे तो अवॉइड कर सकते हो। बाकी मैंने आपको इतने सारे ऑप्शन दिए सनस्क्रीन के, तो उसमें से आप कोई भी लेके यूज़ करके देख सकते हो। तो ये थे वो कुछ स्किन केयर प्रोडक्ट जो कि आप अपने Pregnancy और Breastfeeding के दौरान यूज़ करके देख सकते हो। इनमें से आपको कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करना हो, उन सभी के लिंक जो है ना मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप चाहें तो उस लिंक से क्लिक करके परचेस कर सकते हो, या फिर आप नियरेस्ट किसी भी मेडिकल शॉप हो या फिर ब्यूटी शॉप से भी ले सकते हो। कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करने से पहले एक बार आप अपने डॉक्टर से चेक ज़रूर करवा लेना। और जो भी लेडी प्रेग्नेंट है या फिर अभी रिसेंटली माँ बने हैं, उन सभी को हैप्पी मदरहुड, साथ में लॉट्स ऑफ लव। मिलती हूँ बहुत ही जल्द ऐसे ही नए वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। Bye, love you all.